हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाएंगे mix veg fry. Mix veg fry की रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे। बहुत आसान रेसिपी है और बहुत कम मसाले के साथ हम इसे बनाएंगे, बहुत कम मसाले डालेंगे इसमें और ये बहुत टेस्टी बनके तैयार होगा। एक बार देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं मिक्स वेज फ्राई। सबसे पहले यहाँ पे हम सब्जी साफ़ करके कट करके ले लिए हैं। तो हम यहाँ पे सब्जी में बीन्स लिए हैं, गाजर, फूल गोभी और शिमला मिर्च, मटर। आपको इसमें से जो भी सब्जी पसंद नहीं है उसे हटा सकते हैं और जो सब्जी पसंद है उसे ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पे थोड़े से आलू भी साफ़ करके कट करके रखेंगे और जो भी सब्जी का सीज़न है ना वो सब्जी आप ले लीजिए, जो नहीं पसंद है उसे आप हटा दीजिए। तो यहाँ पे हम सारे सब्जी कट करके ले लिए हैं, आलू को भी कट कर लिए हैं। चलिए बनाते हैं मिक्स वेज फ्राई। सबसे पहले गैस पे कढ़ाई चढ़ाए हैं, कढ़ाई में डाले हैं तेल। तेल हल्का सा गर्म हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच के करीब काला सरसों और इसे फूटने देंगे। अब इसमें हम डालेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, तीनों को हम एक साथ महीन चॉप कर लिए हैं। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट ले लीजिए और हरी मिर्ची को चॉप करके डाल लीजिए, या फिर आप तीनों को एक साथ खल में कूट के भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे तीनों को हम डाल दिए हैं और इसे कुछ सेकंड के लिए बस भून लीजिए। अगर ऐसे महीन चॉप करके डालेंगे ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, एक बार ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे हम इसे थोड़ी देर भून लिए। अब इसमें प्याज डाल लेंगे, दो मीडियम साइज के प्याज है ये, इसे हम लंबाई शेप में कट किए हैं। प्याज को इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे और यहीं पे हम इसमें आलू डाल लेंगे। आलू को अगर आप थोड़ा सा अच्छे से भून लेंगे ना तो आलू का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है, तो इसलिए आलू को हम पहले डाल लिए हैं। प्याज के साथ आलू को थोड़ी देर भून लेंगे, दो से तीन मिनट आप इसे कंटिन्यू चलाते हुए भून लीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रख सकते हैं। और अब इसमें हम डाल देंगे गोभी। तो सिर्फ गोभी यहाँ पे डालेंगे, बाकी सब्जी बाद में डालेंगे। गोभी को थोड़ी देर भून लेंगे। अब आलू प्याज के साथ गोभी को भी थोड़ी देर अलग से भून लेंगे। इसके बाद बाकी सब्जी हम इसमें ऐड करेंगे। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम टू हाई अगर रखे हुए हैं तो इसे थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते रहिएगा, नहीं तो नीचे से ये जल जाएगा। और यहाँ पे बाकी की सब्जी भी हम ऐड कर लेंगे। तो मटर डाल लिए हैं, गाजर, बीन्स और शिमला मिर्च, सब सब्जी यहाँ पे डाल लेंगे। आपको जो भी सब्जी पसंद है वो सब इसमें ऐड कर सकते हैं और भी सब्जी आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे सब डाल दिए हैं, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हम दो से तीन मिनट खुले में भूनेंगे, मतलब कवर नहीं करेंगे, बिना कवर किए हुए आप इसे थोड़ी देर फ्राई कर लीजिए।
और यहाँ पे थोड़ी देर हम इसे बिना कवर किए हुए भून लिए हैं और ये सब्ज़ी बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब इसमें हम डाल लेंगे नमक। टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल लीजिए। आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हम यहाँ पे मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब। बस इतने ही मसाले हम डालेंगे और कोई मसाला हमें नहीं डालना है इसमें। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए आप इसे कवर कर दीजिए। दो से तीन मिनट के लिए बस आप इसे कवर कर दीजिए ताकि सब्ज़ी अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे थोड़ी देर हम इसे ढक के पका लिए हैं। यहाँ पे चेक कर लेंगे। चेक कर लीजिए, अगर आलू गोभी नहीं पका है तो आप इसे थोड़ी देर के लिए और कवर कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू भी अच्छे से पक गया है और गोभी भी अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसे कवर नहीं करेंगे। बिना कवर किए हुए आप इसे थोड़ी देर भून लीजिए ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाए। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम रखिएगा और थोड़ी थोड़ी देर पे इसे चलाते रहिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सब्जी हमारा बहुत अच्छे से ड्राई हो गया है। थोड़ी देर इसे आप भुनिएगा ज़रूर, बिना कवर किए हुए अच्छे से ड्राई ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हम गैस को बंद कर चुके हैं और इसमें डाले हैं ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता। अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपके पास टाइम है तो थोड़ी देर के लिए इसे आप कवर करके छोड़ दीजिए। हम यहाँ पे इसे सर्व कर रहे हैं, वैसे आप इसे तुरंत सर्व भी कर सकते हैं। बहुत टेस्टी हमारा मिक्स वेज फ्राई बनके तैयार है। आप इसे टिफ़िन लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, किसी के साथ भी खा सकते हैं। बनाना भी आसान है और बहुत कम मसाले चाहिए हमें इसे बनाने के लिए, तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।